प्रभात बच्चों, आज हम पुस्तक वसंत का दसवां पाठ झांसी की रानी करने जा रही हैं। इससे पहले हम एक भाग इसका पढ़ चुके हैं, यानी कि हमने पहले वीडियो में रानी के बचपन, विवाह और उनके पति की मृत्यु के बाद अंग्रेज़ों द्वारा झांसी पर अधिकार करने के विषय में पढ़ा था। इस वीडियो में हम आगे की कविता पढ़ेंगे। तो हम पढ़ते हैं कविता झांसी की रानी। अनुनय विनय नहीं सुनता है विकट फिरंगी की माया। व्यापारी बन दिया चाहता था जब यह भारत आया। डलहौजी ने पैर पसारे, अब तो पलट गई काया। राजाओं नवाबों को भी उसने पैरों ठुकराया। इन पंक्तियों में कवित्री कहती हैं कि जिस समय अंग्रेज़ भारत आए थे, वे व्यापारी बनकर आए थे। और वे भारतीय राजाओं की दया पर निर्भर थे। परंतु जब लॉर्ड डलहौजी का शासनकाल बढ़ने लगा तो धीरे धीरे अंग्रेज़ों ने अपने पैर पसारने शुरू कर दिए और उन्होंने अनुनय विनय नहीं सुनता है और वे किसी की अनुनय विनय अर्थात प्रार्थना सुननी बंद कर दी। विकट फिरंगी की माया, यही उनकी फिरंगियों की यानी कि अंग्रेज़ों की अजीब माया थी। और आगे देखिए, व्यापारी बन दिया चाहता था जब यह भारत आया। जब यह भारत आया था तब व्यापार करने के लिए भारत के जो राज, राजा थे, उनकी दया चाहता था। डलहौजी ने पैर पसारे, अब तो पलट गई काया। और जब लॉर्ड डलहौजी ने अपने पैर पसार लिए, यानी कि भारतीय राजाओं और नवाबों को अपने अधीन कर लिया तो इनकी काया ही पलट गई। राजाओं नवाबों को भी उसने पैरों ठुकराया। राजाओं और नवाबों को भी उसने पैरों तले रौंद दिया। रानी दासी बनी बनी यह दासी अब महारानी थी। मुंदे ले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। और उसके बाद झांसी का राज्य भी अंग्रेज़ों ने हड़प लिया, तब रानी लक्ष्मीबाई दासी बन गई और अंग्रेज़ों की रानी विक्टोरिया, जो कि पहले भारतीय राजाओं की दासी थी, क्योंकि अंग्रेज़ पहले भारत में व्यापार करने आए थे और भारतीय राजाओं के दास थे, लेकिन उनके राजा हड़पने की नीतियों के चलते भारतीय राजा और रानियाँ उनके दास बन गए और उनकी रानी जो पहले हमारी दासी थी, वह हमारी रानी बन गई। बुंदेलखंड के हर हर महादेव का जयघोष करने वालों के मुँह से हमने यह कहानी सुनी थी कि रणभूमि में मर्दानी यानी कि मर्दों की तरह लड़ने वाली झांसी की रानी लक्ष्मीबाई थी।
छीनी राजधानी दिल्ली की लिया लखनऊ बातों बात, कैद पेशवा था बिठुर में हुआ नागपुर का भी घात। उदयपुर तंजोर सितारा कर्नाटक की कौन बिसात, जबकि सिंध पंजाब ब्रह्म पर अभी हुआ था वज्रनिपात। प्रस्तुत पद में कवित्री ने भारत के राज्यों का अंग्रेजी शासन के गुलाम होने का वर्णन किया है। उन्होंने बताया है कि देश की राजधानी दिल्ली, लखनऊ भी अंग्रेजी शासन के अधीन हो चुके थे। कैद पेशवा था बिठुर में और पेशवा बिठुर में कैद हो चुके थे। हुआ नागपुर का भी घात, उदयपुर तंजोर सितारा कर्नाटक की कौन बिसात, जबकि सिंध पंजाब ब्रह्म पर भी हु, अभी हुआ था वज्रनिपात। और नागपुर को भी अंग्रेजों ने अपने राज्य में मिला लिया था। उसी प्रकार उदयपुर, तंजोर, सतारा, कर्नाटक, सिंध, पंजाब, ब्रह्म सभी अंग्रेज शासन में मिल चुके थे। बंगाले मद्रास आदि की भी तो यही कहानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। आ, उसके बाद बंगाल और मद्रास का भी यही हाल हो चुका था। बुंदेलखंड के हर हर महादेव का उद्घोष करने वालों के मुंह से हमने यह कहानी सुनी थी कि रणभूमि में मर्दानी यानी कि मर्दों की तरह लड़ने वाली झांसी की रानी लक्ष्मीबाई थी। रानी रोई रनिवासों में बेगम गम से थी बेजार, उनके गहने कपड़े बिकते थे कलकत्ते के बाजार। सरेआम नीलाम छापते थे अंग्रेजों के अखबार, नागपुर के जेवर ले लो, लखनऊ के ले लो नौलखार। इन पंक्तियों में कवित्री ने अंग्रेजी शासन के अधीन होने के बाद भारतीय रा, रानियों की स्थिति का वर्णन किया है। वे बताती हैं कि रानी रोई रनिवासों में, कि रानी रनिवासों में अर्थात अपने महलों में रोया करती थी और बेगम गम से थी बेजार, बेगम गम से अर्थात दुख से दुखी थी, उनकी हालत बहुत खराब थी। उनके गहने और कपड़े कलकत्ते के बाज़ारों में सरेआम बिकते थे और अंग्रेजी अखबार जो थे वो उनके नीलामी के समाचार छापते थे और लिखा जाता था, नागपुर के जेवर ले लो, लखनऊ के नौलखा हार ले लो। यों पर्दे की इज्जत पर देशी के हाथ बिकानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। और इस प्रकार पर्दे में रहने वाली रानियों और बेगमों की इज्जत अर्थात सम्मान परदेसी अर्थात अंग्रेजों के हाथ बिक रहा था। बुंदेलखंड के हर हर महादेव का जयघोष करने वालों के मुंह से हमने यह कहानी सुनी थी कि रणभूमि में मर्दानी यानी कि मर्दों की तरह लड़ने वाली झांसी की रानी लक्ष्मीबाई थी।
कुटियों में थी विषम वेदना, महलों में आहत अपमान, वीर सैनिकों के मन में था अपने पुरखों का अभिमान। नाना दुंदु पत पेशवा जुटा रहा था सब सामान, बहन छबीली ने रणचंडी का कर दिया प्रकट आह्वान। इन पंक्तियों में कवित्री कहती हैं कि झांसी में अंग्रेज़ों का अधिकार हो जाने से झांसी में रहने वाले सभी लोग अत्यंत दुखी थे और वे बहुत अपमानित महसूस कर रहे थे। चाहे वे कुटियों में रहने वाले हों या महलों में, उन सबके हृदय में अत्यंत वेदना या दुख था। वहाँ के वीर सैनिकों में मन में, वीर सैनिकों के मन में था अपने पुरखों का अभिमान। यानी कि वहाँ के वीर सैनिकों के मन में अपने पुरखों का अभिमान था, उन्हें अपने पुरखों की वीरता पर गर्व था और इसलिए नाना दुंदु पत पेशवा जुटा रहा था सब सामान, बहन छबीली ने रणचंडी का कर दिया प्रकट आह्वान। और इसलिए नाना दुंदुपत और पेशवा झांसी को अंग्रेज़ी राज से मुक्त करवाने के लिए सारे सामान जुटा रहे थे, अर्थात सारा सामान इकट्ठा कर रहे थे। और उनकी बहन छबीली यानी कि रानी लक्ष्मीबाई ने दुर्गा का रूप धारण, रणचंडी यानी कि दुर्गा का रूप धारण करके युद्ध आरंभ कर दिया था। हुआ यज्ञ प्रारंभ उन्हें तो सोई ज्योति जगानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। इस प्रकार इस युद्ध के आरंभ होते ही झांसी के वीर सैनिक जिनको अपने पुरखों पर अभिमान था, उनके मन में युद्ध की अग्नि जल गई और वे सब युद्ध में कूद पड़े। और बुंदेलखंड के हर हर महादेव का जय घोष करने वालों के मुँह से हमने यह कहानी सुनी थी कि रणभूमि में रानी लक्ष्मीबाई मर्दों की तरह लड़ी थी। महलों ने दी आग, झोंपड़ी ने ज्वाला सुलगाई थी, यह स्वतंत्रता की चिंगारी अंतर्दम से आई थी। झांसी चेती, दिल्ली चेती, लखनऊ लपटें छाई थी, मेरठ कानपुर पटना ने भारी धूम मचाई थी। इन पंक्तियों में कवित्री ने बताया है कि किस प्रकार अंग्रेज़ों की गुलामी से दुखी होकर जैसे झांसी, दिल्ली, लखनऊ, मेरठ, कानपुर, पटना, जबलपुर, कोल्हापुर आदि में अंग्रेज़ों के विरुद्ध विद्रोह शुरू हो गया था। <clears throat> जबलपुर, कोल्हापुर में भी कुछ हलचल उकसानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। यानी कि झांसी, दिल्ली, लखनऊ, मेरठ, कानपुर, पटना, जबलपुर, कोल्हापुर सब जगह से अंग्रेज़ों के विरुद्ध विद्रोह की चिंगारियाँ सुलगने लगी थी और सभी अपने अपने राज्य को अंग्रेज़ों से मुक्त करवाना चाहते थे और वहाँ के निवासियों के मन में अर्थात हृदय से उत्पन्न हुई ज्वाला अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ना चाहती थी। और बुंदेलखंड के हर हर महादेव का जयघोष करने वालों के मुँह से हमने यह कहानी सुनी थी कि रणभूमि में मर्दों की तरह रानी लक्ष्मीबाई लड़ी थी।
इस स्वतंत्रता महायज्ञ में कई वीरवर आए काम। नाना धुंधु पत तांतिया चतुर अजीमुल्ला सरनाम। अहमद शाह मौलवी ठाकुर कुंवर सिंह सैनिक अभिराम। भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे जिनके नाम। लेकिन आज जुर्म कहलाती उनकी जो कुर्बानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। इन पंक्तियों में कवित्री कहती हैं कि सन अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में अपने जीवन की आहुति देने वाले वीर सेनानियों के बारे में वे बता रही हैं। उन्होंने बताया है कि स्वतंत्रता महायज्ञ में नाना दुंदुपत, तांतिया चतुर अजीमुल्ला, अहमद शाह मौलवी और ठाकुर कुंवर सिंह आदि ने अपने जीवन का बलिदान दे दिया और सदा के लिए अमर हो गए। भारत के इतिहास गगन में अमर रहेंगे जिनके नाम। इन स्वतंत्रता संग्राम के सैनिकों ने अपने जीवन को भारत की स्वतंत्रता के लिए बलिदान कर दिया, परंतु लेकिन आज जुर्म कहलाती उनकी जो कुर्बानी थी, अर्थात तब के अंग्रेजी शासन में जो इनका बलिदान था वो जुर्म या अपराध कहलाता था। बुंदेलखंड के हर हर महादेव का उद्घोष करने वालों के मुंह से हमने यह कहानी सुनी थी कि रणभूमि में मर्दानी यानी कि मर्दों की तरह लड़ने वाली झांसी की रानी लक्ष्मीबाई थी। इनकी गाथा छोड़ छोड़ चले हम झांसी के मैदानों में, जहाँ खड़ी है लक्ष्मीबाई मर्द बनी मर्दानों में। लेफ्टिनेंट वाकर आ पहुंचा आगे बढ़ा जवानों में, रानी ने तलवार खींच ली हुआ दबंदब आसमानों में। जख्मी होकर वाकर भागा उसे अजब हैरानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। इन महावीरों की गाथा को छोड़कर हम झांसी के मैदानों में चलते हैं, जहां रानी लक्ष्मीबाई युद्ध भूमि में मर्द बनकर अर्थात पुरुषों की तरह खड़ी है। लेफ्टिनेंट वॉकर अंग्रेजी सेनापति था जो कि उनसे युद्ध करने के लिए आगे बढ़ा। रानी ने तलवार खींच ली। रानी ने अपनी तलवार से उस पर वार किया और वह जख्मी होकर भाग गया। और जख्मी होकर उसे अजब हैरानी थी और उसे उसकी वीरता पर बहुत ज़्यादा आश्चर्य हुआ। और बुंदेलखंड के हर हर महादेव का जयघोष करने वालों के मुंह से हमने यह कहानी सुनी थी कि रणभूमि में रानी लक्ष्मीबाई ने मर्दों की तरह युद्ध किया। रानी बड़ी कालपी आई कर सौ मील निरंतर पार, घोड़ा थक कर गिरा भूमि पर, गया स्वर्ग तत्काल सिधार। यमुना तट पर अंग्रेजों ने फिर खाई रानी से हार, विजयी रानी आगे चल दी किया ग्वालियर पर अधिकार। इन पंक्तियों में कवित्री कहती हैं कि रानी लक्ष्मीबाई सौ मील निरंतर चलकर कालपी पहुंची और उनका घोड़ा थककर भूमि पर गिर पड़ा, जिससे उसकी मृत्यु हो गई। यमुना नदी के तट पर रानी ने अंग्रेज़ों से युद्ध करके उन्हें हरा दिया और विजयी रानी आगे बढ़ी और उन्होंने ग्वालियर पर अधिकार कर लिया। अंग्रेज़ों के मित्र सिंधिया ने छोड़ी राजधानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। जब रानी ने ग्वालियर पर अधिकार कर लिया तो ग्वालियर के राजा सिंधिया, जो कि अंग्रेज़ों के मित्र थे, वह ग्वालियर छोड़कर भाग गए। और बुंदेलखंड के हर हर महादेव का जयघोष करने वालों के मुँह से हमने यह कहानी सुनी कि रणभूमि में मर्दानी झांसी की रानी मर्दों की तरह लड़ी थी। विजयी मिली पर अंग्रेज़ों की फिर सेना गिर आई थी। अब के जनरल स्मिथ सन्मुख था, उसने मुँह की खाई थी। काना और मंदरा सखियाँ रानी के संग आई थी। युद्ध क्षेत्र में उन दोनों ने भारी मार मचाई थी। इन पंक्तियों में कवित्री कहती हैं कि ग्वालियर में रानी को विजय मिली, परंतु अंग्रेज़ों की सेना ने फिर से रानी को घेर लिया और इस बार जनरल स्मिथ ने उन पर हमला किया और रानी ने उसे भी हरा दिया। रानी की दो सहेलियाँ थी, काना और मंदरा, जिन्होंने रानी के साथ बहुत ही वीरता के साथ युद्ध किया था। पर पीछे ही रोज आ गया, हाय गिरी अब रानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। परंतु पीछे से जनरल ह्यूरोज ने रानी पर हमला कर दिया और रानी चारों ओर से घिर गई। और बुंदेलखंड के हर हर महादेव का जयघोष करने वालों के मुँह से हमने यह कहानी सुनी कि रणभूमि में रानी मर्दों की तरह लड़ी थी। तो भी रानी मार काट कर चलती बनी सैन्या के पार, किंतु सामने नाला आया था। यह संकट विषम अपार, घोड़ा अड़ा नया घोड़ा था, इतने में आ गए सवार। रानी एक शत्रु बहुतेरे होने लगे वार पर वार। रानी लक्ष्मीबाई चारों ओर से घिरी हुई थी, परंतु फिर भी वीरतापूर्वक लड़ती हुई युद्ध क्षेत्र से भयानक मारकाट मचाते हुए अंग्रेज़ी सेना के पार चली गई। परंतु सामने एक उनके नाला आ गया और यह एक विषम यानी कि कठिन संकट था। उनका घोड़ा जो था वो भी नया था और नाले में फंस गया। रानी एक थी और उनके जो शत्रु थे बहुत ज़्यादा थे और चारों तरफ़ से उनके शत्रुओं ने उनको घेर लिया था और उन पर वार ही वार करने लगे थे। घायल होकर घिरी सिंगनी उससे वीरगति पानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। और उन पर वार ही वार होने लगे। इस प्रकार रानी लक्ष्मीबाई घायल होकर गिर गई और वीरगति को प्राप्त हो गई।
बुंदेलखंड के हर हर महादेव का जयघोष करने वालों के मुँह से हमने यह कहानी सुनी थी कि रणभूमि में मर्दानी यानी कि मर्दों की तरह लड़ने वाली झांसी की रानी लक्ष्मीबाई थी। रानी गई सिधार, चिता अब उसकी दिव्य सवारी थी, मिला तेज से तेज तेज की वह सच्ची अधिकारी थी। अभी उम्र कुल तेईस की थी, मनुज नहीं अवतारी थी, हमको जीवित करने आई बन स्वतंत्रता नारी थी। दिखा गई पद सिखा गई हमको, जो सीख सिखानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। इस प्रकार रानी युद्ध क्षेत्र में वीरगति को प्राप्त हुई और अब चिता ही उनकी सवारी थी। मिला तेज से तेज, यानी कि रानी तेज युक्त थी। जब उनकी चिता का तेज उनके तेज से मिला तो यही उनकी सच्ची अधिकारी थी। अभी उम्र कुल तेईस की थी। इतना बड़ा युद्ध लड़ने के समय रानी लक्ष्मीबाई की उम्र केवल तेईस साल की थी। मनुष्य नहीं अवतारी थी, वह मनुष्य नहीं, वह कोई अवतार स्वरूपा थी। हमको जीवित करने आई बन स्वतंत्रता नारी थी, जिन्होंने स्वतंत्रता नारी के रूप में अवतार लेकर भारतवर्ष को पुनर्जीवित करने का कार्य किया। दिखा गई पर सिखा गई हमको जो सिखा, जो सीख सिखानी थी। स्वतंत्रता की हमें वो राह दिखा गई और अपनी स्वतंत्रता के लिए लड़ने के लिए सीख भी वह हमें सिखा कर गई। बुंदेलखंड के हर हर महादेव का उद्घोष करने वालों के मुँह से हमने यह कहानी सुनी थी कि रणभूमि में मर्दानी यानी कि मर्दों की तरह लड़ने वाली झांसी की रानी लक्ष्मीबाई थी। जाओ रानी, याद रखेंगे हम कृतज्ञ भारतवासी, यह तेरा बलिदान जगावेगा स्वतंत्रता अविनाशी। होवे चुप इतिहास, लगे सच्चाई को चाहे फांसी, हो मदमाती विजय मिटा दे गोलों से चाहे झांसी। कावित्री कहती हैं कि रानी का यह बलिदान हम भारतवासी सदा याद रखेंगे और इसके लिए हम सदैव उनके ऋणी रहेंगे, कृतज्ञ यानी कि ऋणी रहेंगे। यह बलिदान कभी ना समाप्त होने वाला, अविनाशी, यह तेरा बलिदान जगावेगा स्वतंत्रता अविनाशी। अविनाशी क्या होता है? अर्थात कभी समाप्त ना होने वाला, स्वतंत्रता को जागृत करेगा। चाहे इतिहास को होवे चुप इतिहास, लगे सच्चाई को चाहे फांसी, चाहे इतिहास को भी नष्ट कर दिया जाए और चाहे सच्चाई को मिटा दिया जाए। हो मदमाती विजय, या हमें बहुत ही वजह बड़ी विजय प्राप्त हो, या झांसी को मिटा दे गोलों से चाहे झांसी, या झांसी को गोलों से मिटा दिया जाए। तेरा स्मारक तू ही रहेगी, तू खुद अमिट निशानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी।
तब भी रानी की अमिट स्मृतियाँ रहेंगी, क्योंकि वे कभी ना मिटा सकना वाली वीरांगना है। उनको हम कभी भी नहीं भुला सकते। और यह थी हमारी कविता झांसी की रानी। धन्यवाद।